दोस्तों आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और काफ़ी स्पेशल है, क्योंकि काफ़ी ट्रेडर परेशान है कि निफ्टी का बॉटम कहाँ बनेगा, कौन से लेवल पर बनेगा और निफ्टी कितना समय ऐसे डाउन मूव में रहेगी। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि डाउन मूव क्या होता है। दोस्तों डाउन मूव ऐसे होता है कि जब न्यू लो लो बनते जाते हैं तो उसको हम डाउन मूव बोलते हैं। दोस्तों अगर मैं पास्ट चार्ट और पास्ट हिस्ट्री के अकॉर्डिंग देखूं तो मुझे ऐसा फील होता है कि निफ्टी 14,200 के लेवल तक जाएगा। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूं, मैं अभी आपको पास्ट चार्ट दिखाता हूं कि जब जब निफ्टी में ऐसे 2 ईयर बुल मार्केट रहती है 2 साल, उसके बाद जब डाउन मूव स्टार्ट होता है तो वो करीब 1 ईयर तक रहता है। क्यों रहता है और एक कैसे किस बेस पर बोल रहा हूँ, तो अभी मैं आपको चार्ट को पीछे लेके जा रहा हूँ। यहाँ पर आप देखिए, मैं स्क्रीन बड़ा कर देता हूँ आपको। ये देखिए, ये तो आपको यहाँ पर चार्ट अपसाइड अपसाइड ही दिखाई देते हैं, लेकिन जो डाउन मूव की मैं बात कर रहा हूँ कि डाउन मूव, ये देखिए 2015 मार्च 2015 में यहाँ पर टॉप बना था और उसके बाद ये देखिए यहाँ पर भी ये देखिए ऐसे मार्केट गई थी, ये करीब आप देख सकते हो। तो ये ऐसे मैं आपको बता रहा हूँ, थोड़ा फास्ट लगा रहा हूँ। ये देखिए, तो ये मार्च 15 में बना और इसका एंड हुआ था ये देखिए फरवरी 16 में। फरवरी 16 में इसका बॉटम बना था, तो करीब 1 ईयर इसने लगा लिया था। तो और इससे पहले मार्केट क्या था, इससे पहले आप देख सकते हो मार्केट में पूरा बुल था। यहाँ से 2013 से लेकर 2015 तक मार्केट में पूरा बुल मार्केट रही थी। उसके बाद 1 ईयर ये नीचे रही थी। सिर्फ एक बार मैं नहीं बोल रहा हूँ, उसके पहले भी आप देख सकते हो। उसके पहले आप थोड़ा स्क्रीन में बड़ा कर देता हूँ। ये देखिए 2010 की बात कर रहा हूँ। ये देखिए नवंबर 2010 में हाई बना था, उससे पहले भी बुल मार्केट थी, नवंबर हाई बना नवंबर 10 में, और ये जाकर हुआ करीब जनवरी 2012 में। देखिए नवंबर 10 और दिसंबर 11 मान के चलिए या जनवरी मान लीजिए, करीब 1 ईयर हो गया। और दूसरा अब ये जो मूविंग एवरेज देख पा रहे हो 200 डेज की मूविंग एवरेज है, 200 डेज की EMA है। तो ये बार बार क्या करता है कि जब एक बड़ा मूव आता है निफ्टी, आप देखोगे तो फिर यहाँ पर भी देखिए 2013 में तब ये 200 डेज की मूविंग एवरेज को टच करके फिर वापस से जाता है। तो मैंने अभी दो एग्जांपल दिखा दिया, अभी तीसरा एक और एग्जांपल ये देखिए 2008 की जो मंदी आई थी उसमें भी दिखा रहा हूँ। यहाँ पर ये देखिए हाई बना था 31 दिसंबर 2007 को, 31 दिसंबर 2007 को बना। उसके बाद ये देखिए कितना टाइम इसने लिया, टाइम वाइज करेक्शन बता रहा हूँ, तो इसको बोलते हैं टाइम वाइज करेक्शन और प्राइस वाइज करेक्शन। तो ये टाइम वाइज जो करेक्शन थी ये देखिए 27 अक्टूबर 2008 को फिर यहाँ पर करीब बॉटम बना था इसका, ये दिसंबर 2007 और फिर नेक्स्ट ईयर अक्टूबर 8, तो करीब करीब यहाँ 10 मंथ लगा दिए थे इसने यहाँ पर बॉटम बनने में। उसके बाद ये यहीं पे देखिए जब बॉटम फिर बनता है, फाइनली जो बॉटम का कंफर्मेशन मिलती है, ये वीकली चार्ट है दोस्तों, वीकली चार्ट।
वीकली चार्ट पर देखिए अप डाउन रहा, अप डाउन रहा, यहाँ पर कंसोलिडेशन होता रहा, यहाँ फाइनली इसने ब्रेकआउट दिया था, फिर ये 200 डेज की मूविंग एवरेज के ऊपर निकलना स्टार्ट हुआ, कंटिन्यू रहा। तो आप देख सकते हैं कि ये यहाँ पर भी देख सकती है, ये 200 डेज की मूविंग एवरेज के पास इसने सपोर्ट लिया, यहाँ पर भी लिया, यहाँ पर भी लिया और यहाँ पर 2013 में भी लिया। तो ये वीकली के चार्ट पर 200 डेज की मूविंग एवरेज का लेवल काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। यहाँ पर भी जो 2015-16 में जो बॉटम बना था, तो यहाँ पर भी 200 डेज की मूविंग एवरेज पर भी वीकली चार्ट पर सपोर्ट लिया था और ये डाउन मूव एक साल चला था। तो लेकिन बीच में अगर एक्सेप्शन के जैसे कोविड का समय आया था तो यहाँ पर क्या था, एक प्राइस वाइज करेक्शन आ गई थी, यहाँ पर प्राइस वाइज करेक्शन आ गई थी, लेकिन टाइम इसने जल्दी ले लिया था। तो जल्दी जब टाइम लेता है फास्ट ऐसा डाउन मूव होता है, फिर वो मूव बड़ा फास्ट ऊपर भी जाता है, जो आप सबने देखा भी है। तो दोस्तों इसको बोलते हैं प्राइस वाइज और टाइम वाइज करेक्शन। तो इसमें अभी प्राइस वाइज टाइम वाइज अगर पास्ट चार्ट के पास हिस्ट्री के हिसाब से देखें तो ये 200 डेज की मूविंग एवरेज प्राइस जो आज की रेट में आ रहा है 13,700, तो चलते चलते ये धीरे थोड़ा ऊपर पहुंचेगा, 14,200 तक पहुंच जाएगा। और ये लेवल प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग भी देखिए, ये लेवल काफ़ी इंपॉर्टेंट सपोर्ट का जोन है। यहाँ से बार बार ये देखिए यहाँ पर काफ़ी मंथ रहा था, ये जैन 21 से लेके अप्रैल तक, यहाँ पर 3-4 मंथ इसने इस लेवल के पास जरूर समय बताया था। तो ये लेवल भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है 14,200 का। तो यहाँ पर ये लेवल 14,200 का इंपॉर्टेंट है और मूविंग एवरेज भी थोड़ा ऊपर आएगा, तो इसमें क्या होगा, प्राइस वाइज भी करेक्शन हो जाएगी, मीन्स प्राइस ऊपर से लेकर ये नीचे यहाँ तक आ जाएगा। और टाइम वाइज ये अक्टूबर हमारा जो टॉप बना था अक्टूबर 2021 में बना था, उसके बाद इसने जनवरी 2022 में ट्राई की बट इसको क्रॉस नहीं किया, तो अक्टूबर 21 में बना और अब ये शायद फिर अक्टूबर के आसपास या उससे थोड़ा पहले सितंबर, तो मुझे अभी लगता है कि शायद अभी ये 3-4 मंथ तक अभी और थोड़ा मार्केट ऐसे रहेगा। बट ऐसा नहीं कि ऐसे डाउन मूव कंटिन्यू जाएगा, अगर कंटिन्यू वन साइड अगर फास्ट चला जाता है तो वो और भी बेटर है, फिर क्या होगा कि जल्दी बॉटम बनेगा और जल्दी मार्केट ऊपर जाएगी। बट अगर एक ट्रेंड कंटिन्यू ऐसे ही रहा थोड़ा, बट ऐसा नहीं, फिर ये हो सकता है कि यहाँ सपोर्ट लेगा, फिर यहाँ से ऊपर जाएगा, फिर ऐसे नहीं, फिर ऐसे जाएगा थोड़ा, फिर ऐसे ऊपर नीचे होके चलाएगा। तो ये आपको देखना है। तो इसलिए फिर ऐसा नहीं है कि आपको ऐसे आप सारे स्टॉक सेल कर दीजिए, तो आपको ऐसे समय में ऐसे बाजार में काफ़ी अपॉर्चुनिटी मिलती है आपको लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट के लिए नहीं, स्विंग ट्रेडिंग के लिए। स्विंग ट्रेडिंग के लिए जब मूव आते हैं तो बड़े बड़े मूव आते हैं, तो आपको नीचे बॉटम से स्टॉक्स आइडेंटिफाई करने हैं, सपोर्ट लेवल से स्टॉक बाय करने हैं, रेजिस्टेंस लेवल पर आप सेल कीजिए। और स्विंग ट्रेडिंग में भी फिर ऐसे अपॉर्चुनिटी काफ़ी मिलेंगी आपको, और इंटरडे में तो आपको मिलती रहेंगी, बाई साइड भी सेल साइड भी दोनों साइड मिलेंगी। तो दोस्तों अब आगे बात करते हैं chart of the week stock के, क्योंकि ऐसा नहीं है कि अगर मार्केट डाउन में है तो आपको ब्रेकआउट नहीं मिल रहे, ब्रेकआउट भी मिल रहे हैं, काफ़ी अच्छे लेवल पर भी मिल रहे हैं। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आपकी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड सर्कल के साथ।
ताकि उनको भी ये नॉलेज गेन हो सके कि कैसे आप पास्ट हिस्ट्री के चार्ट को रीड करते हैं। तो अभी आज की डेट में दोस्तों इसका अगर निफ्टी का लेवल की बात करूँ तो अगर ये सपोर्ट जोन है इसका नियरेस्ट 15,400 का, 15,400 350, अगर ये लेवल ब्रेक हो जाता है तो फिर जैसे मैंने आपको बताया तो 14,200 तक जाएगा, पर थोड़ा ऊपर नीचे जरूर होके जाएगा फिर। तो एक बार इस लेवल पर अभी एग्रेसिव सेल ना करें, वेट करें डेली की कैंडल पर कि क्या, क्योंकि ये इसका एक सपोर्ट जोन भी है, तो ये यहाँ पर कहीं अगर ये रिवर्स ले सकता है तो 16,000 के ऊपर इसको क्लोजिंग चाहिए, तभी फिर ये रिवर्स जाएगा ऊपर 16,800 के लेवल तक। जैसे आप देख सकते हो कि बीच बीच में देखिए डेली के चार्ट आप देखोगे तो ये देखिए कैसे इसमें फास्ट मूव आते हैं, कैसे ऊपर की साइड भी मूव आते हैं। तो ये अपॉर्चुनिटी आपको मतलब कौन से स्टॉक में है, बॉटम पर है, तो वो आपको आइडेंटिफाई करने चाहिए। दोस्तों बात कर लेते हैं बैंक निफ्टी का भी एक शॉर्ट व्यू आपको बता देता हूँ। और साथ में दोस्तों आपको बताना चाहूँगा कि मेरे फ्री टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पर भी मैं काफ़ी आपके साथ लर्निंग और लेवल शेयर करता रहता हूँ टेलीग्राम पर। तो इसमें भी देखिए अभी नियरेस्ट इसका सपोर्ट का जोन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट सपोर्ट का जोन है ये 32 और 32,200 का। इस लेवल तक अगर निफ्टी जाता है तो ये 1000 का और लेवल है अभी, क्योंकि करंट प्राइस है 33,000, ये 32,000 के पास इसमें अग्रेसिव सेल ना करें। वहाँ पर अगर आपको बाइंग साइड अपॉर्चुनिटी दिखे इंट्राडे में या स्विंग ट्रेडिंग के चार्ट पर तो फिर अपॉर्चुनिटी ले, और ये फिर ऊपर ये जा सकता है करीब 35,400 के लेवल तक। फिर इस लेवल से फिर आपको सेलिंग दिखाई देगी, फिर थोड़ा नीचे आएगा। और इसमें भी आप देख सकते हैं कि 200 डेज की मूविंग एवरेज है का लेवल है ये करीब आज के रेट में 35,500 तक का, और सॉरी 30,500 का। तो 30,500 का लेवल काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और इसमें भी आप डेली का चार्ट देख सकते हो, डेली का चार्ट इसमें बैंक निफ्टी में सेम वैसे ही है। ये लेवल है ये 32,000 के आसपास, ये सपोर्ट का लेवल है। दोस्तों हमारे आज का chart of the week का स्टॉक का नाम है TD power system. इसमें देखिए ये मैं सबसे पहले आपको मंथली चार्ट शो कर रहा हूँ। मंथली चार्ट पर इसका देखिए मल्टी ईयर ब्रेकआउट का लेवल है, ये देखिए दिसंबर 2014 में बना था 475 का। तो ये रिसेंटली इसने 475 के लेवल को ऊपर टच भी किया है, बट अभी हम उससे करीब यहाँ पर 70 पॉइंट दूर है, तो ये 70 पॉइंट नीचे हमें एक तो मिल रहा है। दूसरा आप मंथली चार्ट पर इसका देखोगे कि ये यहाँ पर same as a rounding pattern यहाँ पर बना है, और फिर ये इसमें यहाँ से नीचे बॉटम से एक फास्ट मूव देखने को मिला था। दूसरा आप वीकली चार्ट आप इसका देखोगे तो वीकली चार्ट में आप देख सकते हो कि इसमें देखिए ये बिल्कुल वहीं से लेवल से 470 के लेवल से इसने रेजिस्टेंस लिया था, वहीं से इसमें करेक्शन आई और नीचे ये 320 तक के लेवल तक आ गया। और काफ़ी समय से देखिए 320 और ऊपर 380, 320, 380 ये लेवल वीकली चार्ट पर बार बार ये टेस्ट कर रहा था, बट फाइनली इसने देखिए वॉल्यूम के साथ इसने ब्रेकआउट दिया। इस वीक कैंडल बनी है, वॉल्यूम भी बने, और ये वॉल्यूम भी देखिए काफ़ी समय बाद आए हैं।
और जब ये देखिए ये करेक्शन के मोड में था ये स्टॉक, तो वॉल्यूम बिल्कुल लो थे, तो इसमें इतनी हैवी सेलिंग नहीं हो रही थी। आप देख सकते हो किसी भी वीकली चार्ट पर कैंडल में आपको यहाँ पर सेलिंग, यहाँ पर वॉल्यूम ज़्यादा नहीं दिखाई दे रहे। बट जब ये देखिए यहाँ पर वॉल्यूम काफ़ी अच्छे थे, ये मूव ऊपर आया था, फिर थोड़ा और ऊपर गया और ऊपर सस्टेन इसलिए नहीं हुआ क्योंकि उसके बाद वॉल्यूम कम हो गए थे, फिर एक करेक्शन आनी लाजमी थी इसमें। दूसरा आप दोस्तों इसका डेली का चार्ट भी देखो, डेली के चार्ट पर भी आप देख सकते हो कि ये जो ब्लैक कलर की लाइन देख पा रहे हैं 200 डेज की, ये देखिए यहाँ पर ये बार बार ये 200, ये लेवल कौन से है 320, ये 200 डेज की एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज का सपोर्ट का लेवल है। इस लेवल से ये बार बार सपोर्ट ले रहा था और फाइनली इसने ब्रेकआउट दे दिया। तो लास्ट के 3 कैंडल में हमें इसमें काफ़ी अच्छा मूव देखने को मिला। तो हम फिर से आ जाते हैं वीकली चार्ट पर। तो इसमें एंट्री आपको कैसे करनी है, अगर आपको थोड़ा नीचे ये रीटेस्ट हो जाता है, यहाँ पर आप देखिए कि ये यहाँ पर आ जाता है रीटेस्ट के लिए 380 के पास, तब एक अच्छा बाइंग होगा और फर्स्ट टारगेट आपका रहेगा 470-75 तक का, क्योंकि यहाँ पर एक बार ये जरूर स्लो होगा। यहाँ पर आप पार्शली बुक करिए या फिर ट्रेल स्टॉप लॉस कीजिए, क्योंकि ये मल्टी ईयर ब्रेकआउट के लेवल है 2014 के 470 के। इसके ऊपर जब सस्टेन हो जाएगा फिर इसमें और भी टारगेट आप लेके चल सकते हैं 570 तक, बट आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का यूज जरूर कीजिए। और दोस्तों जब आप स्टॉक में एंट्री करते हैं तो 1 आवर का चार्ट जरूर देखें कि 1 आवर के चार्ट पर स्टॉक अप ट्रेंड में, डाउन ट्रेंड में है। और दोस्तों कोई आपका ऐसे आपको स्टॉक दिखाई दे रहा है जो वीकली चार्ट पर भी अप ट्रेंड में है, फिर डेली के चार्ट पर भी 200 डेज की मूविंग एवरेज के पास लेके आ रहा है, सपोर्ट ले रहा है या फिर ब्रेकआउट दे रहा है, तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और साथ में आप भी जो आपके होल्डिंग में है स्टॉक्स उनको देख लें कि वो स्टॉक जो आपके पास पड़े हैं क्या वो अप ट्रेंड में है, डाउन ट्रेंड में है, एट लीस्ट, because अगर वो इनकेस डाउन ट्रेंड में है, अगर वो 200 डेज की मूविंग एवरेज के नीचे है स्टॉक्स, तो उनमें एवरेज इतनी जल्दी ना करें और टाइम लगता है फिर से उसमें ऊपर आने में। और ऐसी मार्केट में आपको लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक जो काफ़ी अच्छे लेवल पे नीचे आ चुके हैं आपको मिलेंगे और मिलते रहेंगे। तो जब ऐसी मार्केट निफ्टी जब डाउन मूव में हो तो फिर आपने अच्छे अच्छे स्टॉक्स आइडेंटिफाई करने हैं कि कौन से स्टॉक्स में हम एंटर। ऐसी मार्केट से भागना नहीं है, ऐसी मार्केट को एज ए अपॉर्चुनिटी आपने देखना है कि कौन से स्टॉक में हम एंटर करें। और दोस्तों साथ में वीडियो का Disclaimer भी रहेगा कि मैं सिर्फ आपके साथ लर्निंग और एजुकेशन के माध्यम से आपको समझा रहा हूँ, लर्निंग आपको सिखा रहा हूँ। तो किसी भी आप एंट्री लेने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह लें और साथ में अपनी 10 बार सेल्फ स्टडी जरूर करें, रिस्क मैनेजमेंट देखें कि क्या ये स्टॉप लॉस अगर हिट होता है तो इतना मेरा लॉस जाएगा अगर मैं इतनी क्वांटिटी लूँगा, तो वो अगर आप लॉस ले सकते हैं, रिस्क ले सकते हैं, तभी स्टॉक में एंट्री कीजिए। अदरवाइज आपको अगर रिस्क ज़्यादा लग रहा है तो फिर अवॉइड कीजिए। और दोस्तों जब डाउन मूव होता है तब आप पूरा स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ ही ट्रेड करें, निफ्टी, बैंक निफ्टी या फिर किसी भी स्टॉक्स में। तो बिल्कुल चाहे आप स्विंग ट्रेडिंग के लिए भी आप एंटर कर रहे हैं स्टॉक में तो आपका स्टॉप लॉस स्ट्रिक्ट होना चाहिए। लॉन्ग टर्म में आप थोड़ा एसएल को अवॉइड कर सकते हो, जो अच्छे स्टॉक्स हैं, जैसे कुछ निफ्टी 50 के अच्छे स्टॉक्स हैं तो उनमें लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप लेते हो तो वहाँ पर आप एसएल अवॉइड कर सकते हो, बट स्विंग ट्रेडिंग के लिए स्टॉप लॉस जरूर रखना है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आपके सजेशन को कमेंट बॉक्स में बताएं, और कोई आपकी क्वेरी हो तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। और दोस्तों मुझे इंस्टा पर फॉलो कीजिए, उसका लिंक आपको मिल जाएगा, टेलीग्राम का लिंक भी मिल जाएगा और मेरे Facebook Page का भी आपको लिंक मिल जाएगा। और दोस्तों अगर आप मेरे साथ फ्री में ऐड होना चाहते हो व्हाट्सएप प्रीमियम ग्रुप में तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपस्टॉक्स और फायर का अकाउंट का लिंक मिलेगा, आप मेरे लिंक से अकाउंट ओपन करते हो तो आपको हम ऐड कर लेंगे। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।